वेलकम टू नेक्ट एक जाम आज है 27 परवर्ड़ी 2019 वा 27 परवर्ड़ी 2019 से करेंट प्रेस के जितने भी इंपोर्टेंट कुश्चन मन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिसकस करेंगे और हर कुश्चन से रिलेटेड इंपोर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा तो तो आप उस लिंक पर क्लिक करके टेलिगराम ग्रूप जोίνगा सकते हैं और मैं अन yeni पर बढ़ाता हूं तो आप अनकैडमी का लर्निंग डाउन्लोड करके उस पर इंद्रेस र-सी सार्च करके आप मेरे साथ अननकैडमी पर जोड़ सकते हैं और जो आप वी वीडियो में Baruladson Un etaquer replies प्रव्लोड किये है उन्हें आप बिल्कुल फ्री देख सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला कूश्चन है हाली में इंडिया स्मार्ट यूटिलिटी बीक का आयोजन कहां किया जाेगा तो अभी हाली में इंडिया smart utility big का आयोजन किया जाएगा नई दिली यानि किस question का C options है अब ये है क्या इंडिया smart utility big तो smart energy smart grid और smart cities के लिए है ये इंडिया smart utility big इसमें 55 से ज़्यादा देशों के 40 से ज़्यादा organization पार्टिस्पेट करेंगे और 300 से ज़्यादा expert इसमें पार्टिस्पेट करेंगे तो ये है इंडिया smart utility big और इसका आयोजन अभी हाली में नई दिली में किया जाएगा और कब किया जाएगा 12 से लेकर 16 मार्ज तक इसका आयोजन किया जाएगा तो इतना आपको इसके बारे में याद रखना है आज किस वीडियो का हम target रखते हैं 40,000 लाइक का तो अगर इस वीडियो आपको अच्छा लगता है helpful लगता है तब आप इस वीडियो को like और share जरू किया करो और मैं आपको भी बोलता हूँ daily morning में उटकर सबसे पहले अपने लिए एक target fix करो चाहे छोटा साई target fix करो लेकिन daily morning में उटकर अपने लिए एक target fix करो और अपना पूरा दिन उस target को achieve करने में लगा दो आपकी life automatically अच्छी हो जाएगा नेक्स question है हाली में संप्रती 2019 से नव्यास भारत और किस देश के बीच आयोजित क्या जाएगा यानि किस question था बी option सही है और कब आयोजित क्या जाएगा ये 2 मार्च से 15 मार्च के बीच आयोजित क्या जाएगा और बांगलादेश में एक जगे है तंगेल वहाँ पर ये आयोजित क्या जाएगा और ये संप्रती अभ्यास का आठमा संस्क्रट है कौन सा है आठमा बांगलादेश की तंगेल में ये आयोजित क्या जाएगा तो आप मैप में देखी ये है बांगलादेश के बारे में इसी flow के साथ और इसी तरह चीज़ें आपको याद होनी चाहिए next question है हाली में किस देश ने पहली बार एक महिला को राजदूत नियुट किया है तो अभी हाली में सौधी अरब ने पहली बार एक महिला को राजदूत नियुट किया है यानि कि अमबेजडर नियुट किया है तो इस question का C options है अब ये महिला कौन है जिनको पहली बार सौधी अरब ने अमबेजडर नियुट किया है तो ये है राजकुमारी रिमाविन्त वंदार सुल्तान ये है map में साओधी अरब साओधी अरब की capital क्या है? riyaat साओधी अरब की currency क्या है? साओधी रियाल और साओधी अरभिया के present time पे crown कौन है? मुहम्मद बिन सुल्तान ये अभी हाली में इंडिया भी आये थे तो इनका नाम आप याद रखिए next question है हाली में PepsiCo की पूर्व CEO इंद्रा नुई को किस कंपनी के निदेशक मंडल में सामिल किया गया है तो PepsiCo की पूर्व CEO हैं इंद्रा नुई और इनको अभी हाली में Amazon के निदेशक मंडल में सामिल किया गया है यानि किस कुशन का? C options आई है अब ये हिंदी का सब साइद आपको समझ में नहीं आ रहा हुगा निदेशक मंडल इसको इंगलिस में कहते हैं Board of Directors क्या कहते हैं Board of Directors तो इंद्रा नुई अब Amazon की Board of Directors में सामिल हो गई है अच्छा Amazon की संस्तापक कौन है Jeff Bezos Jeff Bezos Amazon की संस्तापक है और अभी प्रजेंट टेमपे Jeff Bezos बल्ड की सबसे रिच परसन है नेक्स कुशन है हाली में राश्टी युवा संसद महुतसब 2019 पुरुसकार कौन परदान करेगा तो अभी हाली में परदानमंत्री नरेंद्र मोदी राश्टी युवा संसद महुतसब 2019 पुरुसकार पतान करेंगे यानि किस कुशन का C options है ये अच्छे ये राश्टी युवा संसद महुतसब पुरुसकार है क्या और इनकी सुरुआत कब हुई इतना आपको इनके बारे में पता होना चाहिए तो बारे जन्वरी 2019 को इनकी सुरुआत होई थी कब होई थी बारे जन्वरी और बारे जन्वरी को क्या होता है स्वामी विवेकारन जी का चलने तो बारे जन्वरी 2019 को इनकी सुरुआत होई थी और ये पुरुसकार दिये कि इनको जाते हैं तो ये युबाओं को दिय जाते हैं ऐसे युबा जो सोचल वागेदारी सबसे जादा करते हैं समाज की मुद्दों में जो जादा काम करते हैं उनको ये पुरुषकार दिय जाते हैं तो अभी हाली में राश्टी, युबा, संसद, महुतव, globe 2019 पुरुषकार हमारे प्रदानमंतरी नरेंद्र बोधी प्रदान करें है नेक्स्कूशन है हाली में T20 अंतराष्टी में सरवादिक रन किस देश ने बनाए है तो अभी हाली में T20 इंटरनेशनल में सबसे ज़्यादा रनमना दिये हैं अफगानिस्तान में यानि किस कूशन का? और ये T20 इंटरनेशन में हाइस्ट स्कोर है इससे पहले ऑस्टेलिया ने सबसे ज़्यादा रनमना दिये हैं और कितने बनाए थे? 263 263 रनमना दिये ऑस्टेलिया ने अब उस रिकॉर्ड को अफगानिस्तान ने तोड़ दिया है तो अभी हाली में मद्य प्रदेश के भोपाल में राश्टी डिजाइन सहस्तान का उद्गाटन किया गया है यानि किस कूशन का? C option सही है बैसे दो जगए इसका उद्गाटन किया गया है एक मद्य प्रदेश के भोपाल में इसका उद्गाटन किया गया है और एक असम के जोर हाट में इसका उद्गाटन किया गया है तो दोनों मैंसे कोई भी आप्शन में दे सकता है तो आप दोनों याद रखे मद्यप्रदेश के बोपाल में राश्टी डिजान संस्तान बनाया गया है और असम के जोर हाट में राश्टी डिजान संस्तान बनाए गया है दोनों आपको याद रखने है Next question है हाली में Rising India Summit 2019 का उद्गाटन कहां किया गया है तो अभी हाली में Rising India Summit 2019 का उद्गाटन किया गया है नई दिल्ली में यानिक इस question का B options आई है और प्रदानमंत्री नरेंद्र बोधी ने इसका उद्गाटन किया है अचाहिए जो Rising India Summit 2019 है इसकी theme आपके लिए important है इसकी theme क्या है Beyond Politics Defining National Priorities क्या है theme Beyond Politics Defining National Priorities तो ये theme आप जरूर याद रखिए Next question हाली में किसे lifetime achievement अबाट से सम्भानित किया गया है तो अभी हाली में G.R. Cartqian को lamb time achievement अबाट से सम्भानित किया गया यानि किस question कहा B. options आप ये कौन है G.R. Cartqian तो ये भारत के पहले formula band driver नारायन कार्टीकेन के पिता है और इनको अभी हाली में lamb time achievement अबाट से सम्भानित किया गया है यह जो आपको right hand side में दिखाई दे रहे हैं यही है जी आर कार्थ किन और इनको अभी हाली में Life Time Achievement Award से सम्मानित किया गया है नेक्स कुशन है हाली में quality accreditation and ranking a silent revolution in the offering in Indian higher education नामक पुस्तक का विमोचन किस ने किया है तो इस पुस्तक का विमोचन किया है हमारे बाइस प्रेसिडेंट M.Bankaya नाइडू ने यहनि किस कुशन का B option सही है अब आपको एक तो इस पुस्तक का नाम याद रखना है और दूसरा इसकी writer का नाम याद रखना है अब mind में तुरन तरहा हुआ कि इतना बड़ा नाम याद कैसे रखें तो जब भी ऐसे कोई नाम आते हैं तो इसकी एक सौर्ट ट्रिक बनाते हैं आप इसका इतना सा हिस्सा याद कर लेजिए quality, accreditation and ranking बाद बागी आपको option में लिखा देखेगा तो आप उससे पहँचान लोगे quality, accreditation and ranking इतना हिस्सा आप याद कर लेजिए इस पुस्तक का बिमोचन किया है M. Benkeya Naidu ने और इसके writer कौन है, इसके writer है Dr. H. Chaturvedi तो writer का नाम आप जरूर याद रखना और इसका बिमोचन किया है मारे vice president M. Benkeya Naidu ने, next question है, हाली में कांस international open trophy किसे ने जीती है तो अभी हाली में अभी जीत गुपता ने कांस international open trophy जीती है इन्होंने इतली के Pierre-Louis Vaiso को हराया है और कांस international open trophy जीती है next question हाली में गांदी सांती पुरुषकार किससे ने प्रदान किये हैं तो अबे हाली में हमारे राष्टपती रामनात कोबिंद ने गांदी सांती पुरुसकार प्रदान किये यानि किस कुशिन का? तो 2015, 2016, 2017 और 2018 इतने गांदी सांती पुरुसकार हमारे राष्टपती रामनात कोबिंद ने प्रदान किये हैं अब गांदी सांती पुरुसकार में मिलता क्या-क्या है? तो इसमें एक सील्ड मिलती है, एक सर्टिपिकेट मिलता है और एक करोड़ रुपए मिलते हैं इतना मिलता है गांधी सांती पुरसकार में अब लास्ट वीडियो के question का answer लास्ट वीडियो में आपसे question पुछाता कि हाली में किस राज ने मीठी क्रांती योजना की शुरुआत की है तो अभी हाली में जार खंडर ने मीठी क्रांती योजना की शुरुआत की यानि किस question का B option सही था और लगवग सबी student ने इसका answer सही दिया है most list student ने इसके बारे में detail में लिखा मैं आपको एक बार फिर बोलूँगा question के बारे में आपको जितना जादा से जादा पता हो आप लिखा करो क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं बूलते अब आपके लिए आज का question आपके लिए आज का question है हाली में rail द्रश्टी dashboard किसने launch किया है चार option दिये गए हैं इनमें से आपको अपना answer बताना है और इसके अलाबा हम हमारे Facebook page पर previous year के question daily post करते हैं तो आप Facebook पर next exam सर्च करके हमारा Facebook page जोइन कर सकते हैं क्योंकि previous year के question आपको बहुत help करते हैं अगर आपको किसी question में कोई doubt होता है या आपको अपने career से related भी कोई भी problem है तो आप Instagram पर indreshrc indreshrc Instagram पर indreshrc सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी doubt कोई भी conclusion without any agitation discuss कर सकते हैं आज के वीडियो का target जरू याद रखना आज के वीडियो का target है 40,000 like का तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है helpful लगा है तब आप इस वीडियो को like और share जरू करना तो ये था आज का हमारा करेंट अपैस का वीडियो आपको ये वीडियो कैसा लगा please comment box में जरू बताना और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस channel को subscribe नहीं किया है तो इसे आप subscribe जरू कर लेजिए आपको इस channel से निश्चे थी मदद मिलेगी जब भी आप इसे subscribe करेंगे तो बरावर में एक bell icon में कियाएगा आप उस bell icon पे जरू क्लिक कर लेए जिससे कि आपको daily morning में करेंट अपैस की वीडियो मिलती रहे next exam all page with you thanks for watching